हेलो एवरीवन, आज हम लोग यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा जो vdo का exam होने वाला है इसके लिए दो इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है वेद और उनके उपवेद क्या हैं। देखिए, पहले इजी क्वेश्चन आते थे, वेदों के बारे में पूछा जाता था कि नाम क्या है, अब पूछा जाता है कि वेद क्या है, उनके उपवेद क्या हैं, इसको डिस्कस करेंगे। और जो वैदिक कालीन की जो नदियाँ थीं उनके वर्तमान नाम क्या हैं, इसको डिस्कस करेंगे। दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये और क्विक रिवीजन सेशन हो गया है, तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो देखिए, वेद कौन कौन से, जैसा आपको पता है कि चार वेद हैं। सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद है, सामवेद है, यजुर्वेद है और अथर्ववेद है, ठीक है। तो ऋग्वेद के जो उपवेद है इसको हम लोग आयुर्वेद कहते हैं। सामवेद का है गंधर्ववेद। देखिए, सामवेद में म्यूज़िक और नृत्य के बारे में बताया गया है। और यजुर्वेद का उपवेद धनुर्वेद है और अथर्ववेद का जो है उपवेद शिल्पवेद है, ठीक है। दूसरा टॉपिक है, देख लेते हैं। देखिए, वैदिक कालीन की जो प्रमुख नदियां हैं और उनके अभी के वर्तमान नाम क्या है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए, ऋग्वेद के जो आर्य थे, ऋग्वेद में रहने वाले आर्य जो थे वो सप्त सैंधव क्षेत्र में रहते थे और सप्त सैंधव क्षेत्र की कुछ प्रमुख नदियां थीं, जैसा कि आप नदियां देख रहे हैं, और इन नदियों के अब वर्तमान नाम इस साइड दिया गया है। तो पहली नदी है सिंधु। देखिए, सिंधु का अभी वर्तमान नाम है सिंध, अस्किनी का है चिनाब, शत्रुदी का सतलुज है, वितस्ता का झेलम है, विपाशा का व्यास है, पुरुषिणी का रावी है, सुरसती अब सरस्वती के नाम से जानी जाती है जो कि अब विलुप्त हो चुकी है, सदानीरा है गंडक और गोमती का है गोमल और सुवास्तु का प्राचीन नाम क्या है स्वात, ठीक है। कुंभा जो कि कई बार exam पूछा जाता है, इसका वर्तमान नाम काबुल है। दृष्टद्युति का घग्गर है और यहाँ पे जो दिया हुआ है कृभु का है कुर्रम, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ये भी याद कर लेना है। देखिए, वैदिक काल में पूरब से बहने, देखिए वेस्ट फ्लोइंग नदियाँ होती हैं और ईस्ट फ्लोइंग नदियाँ होती हैं, यानी कि जो पूरब में बहने वाली नदी गंगा थी, ठीक है, जो पूरब में बहती थी वो गंगा थी, और जो पश्चिम में बहती थी वो कुभा यानी कि काबुल, ठीक है, कुभा यानी कि काबुल, ये वेस्ट साइड फ्लो होती थी और गंगा जो है ईस्ट साइड, ठीक है। यमुना, सरस्वती, सतलुज, रावी, झेलम और सिंधु नदियाँ गंगा तथा काबुल नदी के मध्य क्षेत्र से, मतलब उनके बीच में बहती थी, ठीक है। और ऋग्वेद में नदी सूक्त की 21 नदियों के बारे में बताया गया, ये भी exam में पूछा जाता है। और ऋग्वेद में गंगा को एक बार तथा यमुना को जो है तीन बार इसका जो है उल्लेख हुआ है, ठीक है, ऋग्वेद में। तो यहाँ पे हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस किया। Thank you.